गर्मियों का सीज़न है और मार्केट में अंगूर बहुत अच्छे आ रहे हैं आजकल। तो आज हम अंगूर की एक बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी बनाने जा रहे हैं। Welcome है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने दो कप अंगूर लिए हैं और कोशिश करके खट्टे अंगूर लें तो बेहतर होगा। और अंगूरों को मैंने मिक्सर जार में डाला है और आधा कप पानी डाल करके हम इनको ग्राइंड कर लेंगे और इसका एक जूस सा तैयार कर लेंगे। तो अंगूर का लिक्विड तैयार हो गया। अब हम इसको स्ट्रेन कर लेंगे और ऐसे दबा दबा करके को हम जो है तो इसका सारा रस निकाल लेंगे और गूदे को जो छिलके हैं उनको हटा देंगे। छिलके की हमें ज़रूरत नहीं है और इनको आप किसी भी स्मूदी में डाल करके पी सकते हैं। और ये हमारा अंगूर का जूस तैयार हो गया। क्विक और बहुत ही बढ़िया सी साइड रेसिपी है, आपको मज़ा आ जाएगा। और ये देख लीजिए सारा मैंने निचोड़ लिया है। और जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए आप वीडियो किस जगह से देख रहे हैं। और यहाँ पर वे जो दूसरा वाला कप था अंगूर का, उसको हम ऐसे आधे दो टुकड़ों में काटेंगे। तो ये सारे अंगूर कट कर तैयार हो गए हैं। और चलिए अब चलते हैं आगे के प्रोसेस की तरफ। एक पैन में मैंने थोड़ा सा घी लिया है, देसी घी, और उसमें डाल दिए हैं कलौंजी थोड़ी सी। और कलौंजी के बाद इसमें हम डाल देंगे ये अंगूर का रस और बस इसमें डालेंगे गुड़। तो ये हमारी बहुत ही हेल्दी सी और बहुत टेस्टी अंगूर की चटनी बनने जा रही है। और ये है एक कप गुड़। तो गुड़ डालने से ये आपकी बहुत ही हेल्दी रेसिपी बन जाती है ऑटोमेटिकली। और इसको गुड़ के घुलने तक हम इसको पकाएंगे। तो गुड़ अब हमारा घुलने लग गया है और बस ये जैसे डिज़ोल्व हो जाएगा तो धीमी आंच कर देंगे और इसको हम दो मिनट तक पका लेंगे इसके साथ। तो आपने इमली की चटनी और कई तरह की चटनियाँ खाई होंगी, एक बार इसको ज़रूर बना के देखिएगा। और यहाँ पर अब ये पकेगी, दो मिनट तक मैंने इसको पकाया है। और जब ये पक गया अच्छी तरह से तब इसमें डाल दिए हमने ये कटे हुए अंगूर। अंगूर गैस में। और अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा मसाला, भुना धनिया पाउडर है, का, लाल मिर्च, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, काला नमक और चाट मसाला। मेजरमेंट सारा मैंने लिख दिया है, आप देख लीजिएगा। और इन सबको मिला देंगे और थोड़ी देर पकाएंगे। और अब थोड़ा सा इसको हम गाढ़ा होने के लिए धीमी आंच पर करीब पाँच मिनट तक पकाएंगे। तो क्योंकि गर्मियों का सीज़न है और इसकी हम न्यूट्रिशियस वैल्यू और बढ़ाते हैं, इसमें डाल देते हैं तरबूजे के बीज और एक एक चम्मच खरबूज का बीज। तो ये इससे बहुत ही सीड्स हमारे काफ़ी न्यूट्रिशियस हो जाते हैं, तो ये भी काफ़ी हेल्दी हो जाती है और इनकी तासीर भी ठंडी होती है। तो करीब पाँच मिनट तक इनको पकाएंगे और ये थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी।
पकते पकते, और पकने दें इसको धीमी आंच पर, अंगूर भी गल जाएंगे। और अभी ये इस तरह से पककर हो गई है, थोड़ा सा रिड्यूस हुआ है अमाउंट, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमने धीमी आंच पर पकाया था। और इसको ऐसे ही लिक्विड फॉर्म में रखना है। और अब गैस को मैं बंद कर रही हूँ और ये ठंडा होने पर अभी थोड़ी सी और गाढ़ी होगी। और बस अब ये हमारी अंगूर की चटनी तैयार हो गई है, जो बहुत ही टेस्टी बनी है, हेल्दी भी है। और इसको आप पराठे के साथ, किसी भी स्टफ़ पराठे के साथ खाएं, बहुत मज़ा आएगा। और बाकी आप बच्चों को दे सकते हैं इसको, तो वो भी इंजॉय करेंगे। तो बस ऐसे ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के लिए फॉलो करिए Samad's Kitchen को। Thank you so much.